landmark cars लिमिटेड के शेयर 23 दिसंबर 2022 यानी आज बीएसई और एनएसई पर लिस्ट होने जा रहे हैं। बीएसई की वेबसाइट पर उपलब्ध सूचना के अनुसार शुक्रवार 23 दिसंबर 2022 से प्रभावी landmark cars लिमिटेड के इक्विटी शेयरों को सूचीबद्ध किया जाएगा और प्रतिभूतियों के बीच समूह की सूची में एक्सचेंज पर लेनदेन के लिए स्वीकार किया जाएगा। शेयर बाजार के जानकारों के मुताबिक यह इश्यू 28 के करीब पी मल्टीपल के साथ फुल प्राइस है। उन्होंने कहा कि बाजार की मौजूदा स्थिति में पब्लिक इश्यू से ज़्यादा उम्मीद करना और ipo के फ्लैट से डिस्काउंटेड लिस्ट होने की उम्मीद करना सही नहीं होगा। एल उन्होंने कहा कि कमजोर बाजार खुलने की स्थिति में हम landmark कारों के शेयर करीब पाँच माइनस सात फीसदी की छूट पर सूचीबद्ध हो सकते हैं। landmark cars की ipo लिस्टिंग पर बात करते हुए स्वस्तिका इन्वेस्टमार्ट के सीनियर टेक्निकल एनालिस्ट प्रवेश गौर ने कहा, landmark cars लिमिटेड एलसीएल यह प्रमुख ओईएम के लिए डीलरशिप के साथ भारत में एक अग्रणी प्रीमियम ऑटोमोटिव रिटेल बिजनेस है। कंपनी अपनी उपस्थिति भी बढ़ा रही है बिक्री के बाद के खंड में। इसका व्यापक व्यवसाय मॉडल संपूर्ण ग्राहक मूल्य श्रृंखला पर कब्जा करता है और अनुभवी प्रमोटरों और व्यावसायिक नेतृत्व के साथ अपने समग्र व्यवसाय के विस्तार पर ध्यान केंद्रित करता है। जीसीएल सिक्योरिटीज के सीईओ रवि सिंघल ने कहा, landmark cars लिमिटेड का एक अच्छा बिजनेस मॉडल है, लेकिन कंपनी का कर्ज अधिक है। मौजूदा शेयर बाजार की भावनाओं को देखते हुए हम landmark cars ipo लिस्टिंग देख सकते हैं एक रियायती मूल्य। जीसीएल सिक्योरिटीज के रवि सिंघल ने कहा कि landmark cars का शेयर करीब पाँच माइनस सात फीसदी डिस्काउंट पर लिस्ट हो सकता है। उन्होंने कहा कि landmark कारों के शेयर की कीमत चार सौ अस्सी रुपये से चार सौ सत्तर रुपये प्रति शेयर के दायरे में खुल सकती है। landmark car आई।